नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में एकू नियो 6 5G वर्सस वीवो वी 23 5G का फुल डेप्ट कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, नियो 6 5G में 6.42 इंच जबकी वी 23 5G में 6.19 इंच की लेंथ मिलती है जोकी नियो 6 5G से कम है Width की बात करें तो New 65G में 3 इंच जबकि V23 5G में 2.85 इंच की Width मिलती है जोकि New 65G से कम है बात करें थिकनेज की तो New 65G में 0.33 इंच जबकि V23 5G में 0.29 इंच की थिकनेज मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो New 65G में 190 इंच जबकि V23 5G में 179 इंच का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कुमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो New 65G में 6.62 इंच जबकि V23 5G में 6.44 इंच जबकि V23 5G में 6.44 इंच जबकि V23 5G में 87.9 आथ प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो New 65G में 398 पिक्सेल प्रति इंच जबकि V23 5G में 409 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो New 65G में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है और V23 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो camera की तो दोनों phone में 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Neo6 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते है और V23 5G में dual camera देखने को मिलता है जिसमें 6 different features मिलते है अईए अब बात करते है hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Neo6 5G में Adreno 650 जबकी V23 5G में Mali G68 MC4 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Neo6 5G में Qualcomm Snapdragon 870 और V23 5G में MediaTek Dimensity 920 MT68770 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों phone में सेम ही दो variant देखने को मिलता है और दोनों phone में सेम ही 8GB 12GB की RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में सेम ही दो variant देखने को मिलता है और दोनों phone में सेम ही 128GB 256GB की storage मिलती है Xpandable Memory दोनों फोन में नहीं है Operating System दोनों फोन में Android V12 देखने को मिलती है Battery Neo6 5G में 4700 mAh जबकी V23 5G में 4200 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही दो Colors Option देखने को मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Neo6 5G में दो Variant देखने को मिलते है जो की 8GB RAM 128GB Storage के साथ 29,490 रूपीज 12GB RAM 256GB Storage के साथ 39,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें V23 5G की तो उसमें 2 Variant देखने को मिलते है जो की 8GB RAM 128GB Storage के साथ 29,990 रूपीज 12GB RAM 256GB Storage के साथ 34,990 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Eco Neo6 5G में 6 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Vivo V23 5G की तो उसमें 6 फायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम Same Price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें वीवो X60 है, दुसरा Xiaomi Mi 11X Pro 5G है, तीसरा Google Pixel 6 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें EQZ 5 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना